तो दोस्तों इसको खोलने से पहले आपको ये चीज़ ज़रूर जानना होगा कि यहाँ पर हम कैसे पहचानेंगे कि हमारा जो है ये सी एफ एल मरकरी है या हमारा एल ई डी मरकरी है। तो यहाँ पे पहचानने का काफ़ी सिंपल यहाँ पे तरीका है। देखिए मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप मरकरी लीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा ये कैबिनेट होता है, मतलब यहाँ पे जो लास्ट में ये चीज़ लगाया गया होता है, तो जब भी यहाँ पे फाइबर या प्लास्टिक का ये चीज़ मिले तो आप समझ जाइएगा वो जो है आपका एलईडी मरकरी है, ठीक है। अगर यहाँ पे जो है मेटल वाला जो भी यहाँ पे अगर पार्ट मिले तो आप समझ जाइएगा वो जो है आपका सी एफ एल वाला है। तो जो आपका मेटल वाला मिलेगा वो रिपेयर नहीं हो सकता है, वो जो है फ्यूज हो चुका है, ठीक है। बट इस तरीके का अगर प्लास्टिक वगैरह यहाँ पे मिल रहा है इस तरीका से जो है, तो आप जो समझ सकते हैं कि वो जो है आपका एलईडी मरकरी है, उसको आप रिपेयर कर सकते हैं। तो ये है पहचानने का आपका तरीका, ठीक है। अब यहाँ पे खोलेंगे कैसे, मेन चीज़ यही है। यहाँ पर ये जो मरकरी है ख़राब है, तो इसको अब खोलने का मैं आपको तरीका बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहले इस तरीका से आपको फिक्स कर लेना है, देखिए ओके हो गया। देखिए अब यहाँ पे क्या करना है आपको, ये जो है पेट्रोल है तो इसको हम यहाँ पे डालेंगे, यहाँ पे देख रहे हैं इसके यहाँ पे, ठीक है, ताकि यहाँ पे जो है अंदर गम लगा होता है और गम से जो है इसको फिक्स किया होता है। तो यहाँ पर ये ऑयल इसमें अंदर डालेंगे तो हमारा जो है गम फूल के और कट जाएगा, ठीक है। और ये ऑयल को डाल के थोड़ा सा हम वेट करेंगे और उसके बाद जो है इसे खोलने की कोशिश करेंगे, ठीक है। इस तरीका से आपको डालना है, देखिए देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा हम वेट करेंगे, उसके बाद जो है खोलने की भी कोशिश करेंगे। तो चलिए थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, इस तरीका से पकड़ना है और ये जो है इस तरीका से पकड़ के इसको नचाना है इस तरीका से, ठीक है। देखिए खुल गया, थोड़ा सा टाइटली खुलेगा क्योंकि यहाँ पे जो है आपको गम लगाया होता है, ठीक है। तो इस तरीका से खोल लेना है। देखिए खुल गया है। यहाँ पर देखिएगा ये जो है किसी किसी में शीशा होता है और किसी किसी में जो है प्लास्टिक होता है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ये प्लास्टिक है, देखिए ये प्लास्टिक टाइप का है, फाइबर टाइप का, और ये जो है शीशा है, देखिए दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा सावधानी बरतना होगा क्योंकि ये जो है शीशा है, तो आपको उतना ही इस पे जो है पकड़ना है जिससे ये फूटे नहीं। और सावधानी के लिए आप सुरक्षा के लिए यहाँ पे जो है कपड़ा वगैरह भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये खुल चुका है। अब इसी तरीक़ा से हमारा दूसरा और जो हमारा है उसको भी खोलेंगे, ठीक है। तो इसको मैंने पलट लिया और पलट के यहाँ पर भी ऑयल डालेंगे और जो है इसको खोलेंगे। चलिए, तो यहाँ पर भी हम ऑयलिंग कर लेते हैं। जब भी इस तरीके का पेट्रोल वगैरह हम यूज करते हैं तो आप लोगों को ये चीज़ ध्यान में देना होगा कि आपके आसपास कहीं आग ना जलाया गया हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में देना है क्योंकि पेट्रोल से आग भी लग सकता है, तो ये चीज़ काफ़ी ख़तरनाक है। तो ये चीज़ आपको जो है ध्यान में देके काम करना होता है। यहाँ पे हम अगर पेट्रोल यूज़ कर रहे हैं तो हमें जो है आग वगैरह का यूज नहीं करना चाहिए, नहीं तो जो है आग लग जाएगा। चलिए, यहाँ पे थोड़ा सा वेट हो गया, अब इसको खोलने की कोशिश करते हैं। देखिए खुल गया, ये भी खुल गया, देख सकते हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, एक ओर से मतलब एक छोर से जो है इसका वायर छुटा लेना है और फिर जो है यहाँ पे एक स्ट्रिप लगा होता है, मतलब एलईडी का एक स्ट्रिप है, तो उसको जो है बाहर निकालेंगे। तो जिधर आपका सर्किट होता है उधर आपको जो है नहीं छुटाना है, आपको उसको अपोजिट टाइप छुटाना है, क्योंकि ड्राइवर के ओर देखिएगा तो तीन वायर होता है, बट यहाँ पे एक ही वायर है, ठीक है। तो इसको छुटाना काफ़ी आसान है। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं एक ही वायर है यहाँ पे, तो इसको हम क्या करेंगे, आयरन से इसको डिसोल्डर कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो है आयरन से हम इसे डिसोल्डर कर लेते हैं। देखिए हो गया, अब यहाँ डिसोल्डर हो गया। अब जो है ये वाला स्ट्रिप को बाहर निकालेंगे। तो बाहर किस तरीक़ा से निकलेगा, यहाँ पे जो हमारा सर्किट लगा है इधर से ही निकालेंगे, देखिए इस तरीक़ा से, ठीक है। इसको चलिए हम बाहर निकाल के और फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या फॉल्ट हुआ है। आसानी से निकल जाता है इस तरीक़ा से। चलिए अब हमारा ये जो शीशा है इसको हम कहीं साइड में रख लेंगे, कहीं सेफ जगह पे जहाँ पे हमारा फूटे नहीं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम एक नज़र देख लेते हैं कि कोई हमारा एलईडी जो है ब्लैक डॉट ब्लैक डॉट तो नहीं है। तो कोई सा भी अगर इस तरीके से मिलता है तो हमें जो है वहाँ पे टेस्ट करेंगे, ठीक है। मल्टीमीटर से आसानी से टेस्ट हो जाता है। आ, मल्टीमीटर से जो है आ, आप कंटिन्यूटी रेंज में डाल के और जो है आ, टेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो भी एलईडी लगा होता है तीन वोल्ट का ही एलईडी लगा होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक जो ये एलईडी देख रहे हैं, यहाँ पर देखिए ये काफ़ी यहाँ पे हीट हुआ है, ठीक है। और हीट होके यहाँ पर जो है ब्लैक डॉट भी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लैक डॉट भी आपको दिख रहा होगा। देखिए पास में इस एलईडी को आप देख सकते हैं और ये वाला एलईडी को आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर जो है ब्लैक हो गया है, ठीक है। तो ये वाला जो हमारा एलईडी है यहाँ पे जो है हमें डाउट लग रहा है, तो एक बार और भी हम देख ले रहे हैं, एक ये वाला हमें डाउट लग रहा है तो इसको हम थोड़ा सा देखेंगे बाद में। उसके बाद में जो है इधर आगे देखते चले जाएंगे। देखिए देखिए यहाँ पर हमें वही एक जो है एलईडी पे हमें शक है। चलिए हम टेस्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो मल्टीमीटर को रखेंगे बाजार के रेंज में, ठीक है। तो देखिए मल्टीमीटर जो है बाजार के रेंज में ही है। तो यहाँ पर चलिए हम टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। देखिए ये वाला एलईडी जल रहा है, देख सकते हैं, देखिए दिख रहा होगा, देखिए ये वाला एलईडी जल रहा है। तो इसी तरीके से इसको भी जलना चाहिए। ये देखिए नहीं जल रहा है। यहाँ पर हम लगा रहे हैं तो ये वाला एलईडी जल रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो एलईडी को शायद यहाँ पे पैरेलल बनाया गया है। हाँ वही बात है, देखिए यहाँ पर दो दो एलईडी का जो है यहाँ पे पैरेलल है। यहाँ पर ये दो एलईडी जल रहा है, यहाँ पे लगाने पे ये दो एलईडी जल रहा है, यहाँ पर लगाने पे यह एक जल रहा है, यहाँ पर ये वाला नहीं जल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर ये वाला जल रहा है, बट ये वाला एलईडी नहीं जल रहा है। तो ये जो हमारा एलईडी है यहाँ पे ख़राब हुआ है। अब इसको चेंज करेंगे। बहुत से लोग क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट भी कर देंगे। डायरेक्ट कर दीजिएगा, आपका जो है एलईडी चलेगा, बट वो उतना आप सौ परसेंट सेफ नहीं कर सकते कि आपका जो है ज़्यादा दिन चलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर इसे आप शॉर्ट कर देते हैं तो यहाँ पर जो है आपका और भी एलईडी बाद में ख़राब हो सकता है। तो इसलिए जो है इसको हम चेंज ही कर देंगे तो अच्छा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर तीन वोल्ट का ये होता है, जो भी आपका मल्टीमीटर से एलईडी जलाने पे जल जाता है वो आपका तीन वोल्ट का ही एलईडी होता है। और यहाँ पे तीन वोल्ट का एलईडी पहचानने का एक और भी तरीका है। यहाँ पे अगर आप देखिएगा, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए शायद आपको दिख रहा होगा या नहीं दिख रहा होगा, मैं आपको बता देता हूँ, आप देखिएगा अपने जब आंखों से देखिएगा तो आपको पता चलेगा। यहाँ पे एक लकीर जैसा होता है, तो अगर आपका तीन वोल्ट का होगा तो एक लकीर देखने को मिलेगा, छः वोल्ट का होगा तो दो लकीर देखने को मिलेगा, नौ वोल्ट का होगा तो तीन लकीर देखने को मिलेगा। तो जितना लकीर होता है उसमें आप तीन से डिवाइड कर दीजिएगा, उतना वोल्ट का आपका जो है एलईडी होता है। तो यहाँ पर एक लकीर है, यहाँ पे आपको कैमरा में शायद नहीं दिख रहा होगा, ठीक है।
तो अगर आप देखिएगा मतलब ट्राई कीजिएगा, अगर दिखेगा तो कमेंट कीजिएगा और बताइएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ था, थोड़ा सा नॉलेज मैं आपको बता दिया। चलिए यहाँ पे जो है इसे हम चेंज करते हैं। तो चेंज करने का प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरीक़ा से इसको हम रख लेंगे यहाँ पर, ठीक है, ओके। चलिए हो गया। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पे थोड़ा सा हम पेस्ट लगाएंगे क्योंकि इसे निकालना है। निकालना काफ़ी आसान होता है, मैं आपको दिखाता हूँ कितना आसान है। बहुत सारा वीडियो में मैं आपको दिखा भी चुका हूँ किस तरीक़ा से एलईडी को निकालते हैं, किस तरीक़ा से लगाते हैं। चलिए यहाँ पर थोड़ा सा मैंने पेस्ट को अप्लाई किया है, ओके। यहाँ पर क्या करेंगे, लाइटर से थोड़ा सा हीट करेंगे और इसको जो है उठाएंगे तो यह जो है आसानी से उठ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा आपको हीट नहीं देना है, उतना हीट देना है जिससे ये जो है निकल जाए। देखिए, देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये निकल चुका है। अब इसके स्थान पे यहाँ पे दूसरा एलईडी हम डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा इसे हम सफाई कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हम एलईडी डालेंगे। चलिए ओके, हो गया। यहाँ पर थोड़ा सा हम क्या कर रहे हैं, शोल्डर लगा लेंगे ताकि जो है एलईडी यहाँ पे अच्छा से लग सके। तो लगाने का भी यही प्रोसेस है, यहाँ पे थोड़ा सा हीट करेंगे और जो है एलईडी को लगाएंगे। चलिए हो गया। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने शोल्डर को अप्लाई किया है और उसके बाद में यहाँ पे माइनस प्लस देख लेंगे कि कौन सा माइनस है कौन सा प्लस है। देखिए यहाँ पर इधर साइड प्लस है, मतलब ये वाला प्लस है, ये वाला माइनस है, देख सकते हैं। और यहाँ पे लिखा भी है, यहाँ पे प्लस लिखा है, यहाँ पे प्लस लिखा है। मैं आपको आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो देखिए यहाँ पे प्लस है, प्लस है, मतलब इस साइड वाला प्लस है, ये वाला प्लस है, इधर का माइनस है, ठीक है। तो यहाँ पे हम दूसरा एलईडी लगाएंगे। तो मैं यहाँ पे एलईडी निकाल के रखा हूँ, तो यही वाला जो है लगाने वाला हूँ। देखिए आप इस तरीके का अगर आपको मार्करी मिलता है और जो है फूटा वगैरह हो और रिपेयरेबल नहीं हो, तो वहाँ पे आपको इस तरीके का एलईडी मिलता है, तो उसको आप निकाल के रख सकते हैं, जो कि यहाँ पे यूज़ होने वाला है। और इस तरीक़ा से जो है आप किसी भी एलईडी वगैरह को रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसे हम निकालेंगे, ठीक है। तो इसको निकालने का एक और भी ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। जब भी इस तरीके का पत्ता वगैरह आपको दिखे ना, मतलब पतला वाला जो पत्ता होता है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ये पतला वाला पत्ता है, तो इसको आप आयरन से भी निकाल सकते हैं। अब किस तरीक़ा से निकाल सकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे इस तरीक़ा से आयरन रख लेंगे और उसके ऊपर से इसे रख लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो है एलईडी को हम उठाएंगे तो उठ जाता है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ एक, देखिए इस तरीक़ा से रखना है आपको। थोड़ा सा यहाँ पे गर्म है, दूसरा चिमटा लेना पड़ेगा। देखिए इस तरीक़ा से, ठीक है। देखिए निकल गया, काफ़ी आसान है। इस तरीके का पतला वाला जो पट्टी है आपको मिलता है, तो वहाँ पर जो है इस तरीक़ा से निकाल सकते हैं आयरन से, ठीक है। निकल गया है। तो यहाँ पर जो है अब माइनस प्लस हम देख लेंगे, उसके बाद जो है इसे लगाएंगे। तो प्लस हमारा इधर है तो प्लस हमारा इसमें देख के उधर ही करना पड़ेगा। तो मल्टीमीटर से यहाँ पे हम टेस्ट कर ले रहे हैं कौन सा प्लस है। इधर से नहीं जल रहा है, देखिए देखिए जल रहा है, देख सकते हैं। तो हमारा इस साइड का प्लस है, तो हम जो है इधर प्लस लगाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा हम पेस्ट को लगा लेंगे ताकि जो है यहाँ पे अच्छा से चिपक सके। यहाँ पे मैंने पेस्ट को अप्लाई किया और इसको जो है यहाँ पर इस तरीक़ा से रख लेंगे और फिर जो है यहाँ पे हीट देंगे तो ये अच्छा से जो है अपने से ही चिपक जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें हीट देना होगा, उसके बाद जो है अपने से ही लग जाएगा ये, ठीक है। चलिए लग गया, ठीक है। देखिए ओके हो गया, ठीक है। देखिए यहाँ पे लग गया है। चलिए यहाँ पे मैं आपको टेस्ट कराता हूँ। सबसे पहले इसको थोड़ा सा हम सफाई कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीक़ा से जो है यहाँ पर थोड़ा सा सफाई कर लिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे लगाते वक्त ये ख़राब तो नहीं हो गया है, यहाँ पे एक बार हम टेस्ट कर लेंगे। देखिए सही है, ये भी जल रहा है, ये भी चल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं दोनों एलईडी जल रहा है। चलिए यहाँ पे फाइनल एक बार हम टेस्ट करा देते हैं आपको, और फिर जो है इसे हम पैक करने का तरीका भी बताएंगे। चलिए यहाँ पे आपको टेस्ट करके दिखाए थे।
देखिए यहाँ पर जो है हमारा ये सीरीज़ है, तो जब भी इस तरीके का आप काम करते हैं तो आपको सीरीज़ में ही टेस्ट करना होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लगाते हैं, देखिए एलईडी जल चुका है, देख सकते हैं काफ़ी मस्त तरीक़ा से जल रहा है। यहाँ पे सभी एलईडी जल रहा है। और यहाँ पे टेस्ट करते समय आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे तीन वायर होता है, तो आपका जो है ये यहाँ पे एक रेड है, यहाँ पे वाइट है, तो ये आपका डीसी वाला है, तो इस पर आपको नहीं लगा देना है एसी, नहीं तो आपका जो है सर्किट भी ख़राब हो जाएगा। यहाँ पे ये वाला जो है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एसी लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, जब भी आप टेस्ट कीजिएगा तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर जो है एसी लिखा हुआ है, तो एक जो है पॉइंट यहाँ पे लगेगा और एक जो है पॉइंट यहाँ पे कहीं भी लगा सकते हैं। दोनों पॉइंट ये जो है आपस में शॉर्ट होता है, दोनों ये एक ही चीज़ है, ठीक है। तो एक यहाँ पे वायर लगेगा और एक जो है यहाँ पे एसी लिखा हुआ है यहाँ पे लगेगा, और फिर जो है आप टेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीक़ा से जो है इसका टेस्टिंग किया जाता है, ठीक है। देखिए देखिए, ठीक है, यहाँ पर ये जो आपका एसी लिखा हुआ है, यहाँ से ये ट्रैकिंग करके और जो है इसके एंड छोर में ले जाके और इस तरीके का कैप को लगा दिया जाता है, ताकि हमारे यहाँ पे और उधर कैप पे हम सप्लाई देंगे तो हमारा जो है ये जो है मार्करी जलने लगता है। तो यहाँ पर ये शीशा वाला था और ये जो है फाइबर वाला है, यहाँ पर देख सकते हैं ये फाइबर वाला है। तो प्रोसेस इसी तरीक़ा से होगा, आप जो है वहाँ पे पेट्रोल डाल के उसको जो है कैप को निकाल लीजिएगा और जो है यहाँ पे एलईडी वगैरह देखिएगा, यहाँ पे ज़्यादातर एलईडी ही प्रॉब्लम होता है तो उसको जो है आप चेंज कर दीजिएगा। और आपको टेन या ट्वेंटी परसेंट ही आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो है आपको सर्किट में प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, तो सर्किट को आप आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको एक कैपेसिटर होता है वो ज़्यादातर ख़राब हो जाता है और आपका जो है डायोड भी कभी-कभी ख़राब होता है। यहाँ पे रेक्टिफायर डायोड यहाँ पे छोटा सा एक लगाया जाता है, ठीक है, तो वो भी कभी-कभी शॉर्ट हो जाता है। तो यही चीज़ होता है ज़्यादातर, इसमें और कुछ प्रॉब्लम होता नहीं है, ठीक है। इसे चलिए पैक करते हैं और पैक करके जो है फाइनल मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरीके से डालते जाएंगे, ये अंदर ये खांचा है वो खांचा में ही ये बैठते चला जाएगा, ठीक है। देखिए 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 हो गया। यहाँ पर थोड़ा सा हम इधर अगाड़ी कर लेंगे और इधर से जो है हम इस तरीक़ा से लगा लेंगे, ठीक है। अब जो है इसके लास्ट वाला एंड वाला छोर पे हमें क्या करना होगा, देखिए यहाँ पर आ गया है, देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा पॉइंट यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पे शोल्डर करेंगे इसको, इसको जो है ये वाला वायर यहाँ पे शोल्डर करेंगे और इधर से इसको लगा देंगे। चलिए यहाँ पे फेविक्विक इसलिए मैं नहीं डाल रहा हूँ कि यहाँ पे थोड़ा सा ये यहाँ पे गैप है, ठीक है, तो ये ग्लू जाएगा तो उस गैप को भर देगा और फेविक्विक जो है पानी जैसा होता है तो वो आपको इसको अच्छा तरीका से सटा नहीं पाएगा। तो इसलिए जो है इस तरीके का हमारा ग्लू स्टिक आता है जो ग्लू गन में हम लोग यूज करते हैं। तो ज़्यादा नहीं लगाएंगे क्योंकि बाद में जो है रिपेयर करने में दिक्कत होगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा लगा के और जो है इसको पैक कर देंगे इस तरीका से, ठीक है। चलिए हो गया, देखिए मस्त हो गया, काफ़ी मस्त हो गया। बाद में जो है यहाँ पर फिर से रिपेयर करना होगा तो यहाँ पे जो है पेट्रोल डालेंगे तो ये जो है ग्लू कट जाता है पेट्रोल से, ठीक है, मस्त हो गया। इसी तरीका से इधर भी कर लेंगे। चलिए यहाँ पे लाइन देते हैं, यहाँ पे मैंने लाइन दिया और यहाँ पर जो है हमारा मरकरी जल के रेडी हो गया, देख सकते हैं, देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से जो आप किसी भी मरकरी वगैरह को रिपेयर कर सकते हैं, जो कि काफ़ी आसान है, खोलना, फिट करना, यहाँ पे रिपेयर करना, सब कुछ आपको दिखाया है। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन, सवाल या सुझाव होता है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने का पूरा कोशिश करता हूँ। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो छोटे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट आपको रोजाना यहाँ पे मिलता रहता है। चलिए मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।